हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी लोग? I hope you all are fine. आज आपको मैं इस वीडियो में बताऊंगा कि application का सही तरीका क्या है लिखने का, और हम लीव application जो जब भी हम बीमार पड़ते हैं तो हमें ज़रूरत पड़ती है स्कूल में अपने principal को, अपने क्लास टीचर को application देने की, और मैक्सिमम बच्चे जो हैं उस application में बहुत सारा मिस्टेक्स करते हैं। तो जब आप बहुत सारा मिस्टेक करते हैं तो फिर ये आपकी पर्सनालिटी को शो करता है कि आप जो है एक application तक नहीं लिख सकते हैं इतने अच्छे स्कूल में पढ़ने के बावजूद भी, ठीक है। तो उसका मेन कारण ये होता है, ऐसा नहीं है कि आपको ये लिखने नहीं आता है, मेन कारण उसका ये होता है कि हम उस पर बहुत ध्यान नहीं देते हैं। हमें ऐसा लगता है कि हम तो लिख लेंगे और फिर हम गलती कर देते हैं, ठीक है। तो आज की वीडियो में मैं आपको यही बताऊंगा कि application लिखने टाइम किन किन चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए और हमें कैसे application लिखना चाहिए, ठीक है। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले बच्चों हम देखेंगे ये फॉर्मेट कि किस फॉर्मेट में हम application को लिखते हैं। इस फॉर्मेट को हम अपने दिमाग में बैठा लेंगे। ध्यान रखना है हमें। सबसे पहले हम लिखते हैं टू the principal, but अब जो है ये टू लिखने की ज़रूरत हमें नहीं पड़ती है, ये अब नहीं है, अब हमें इसे लिखने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। हम सीधा the principal से स्टार्ट करते हैं, ठीक है ना। मॉडर्न टाइम में हम लोग the principal से स्टार्ट करते हैं। जैसे कि हम पहले राइट साइड में नीचे का जो भी हम लोग लिखे लिखा करते थे, जो भी क्लोजिंग, तो राइट साइड में लिखते थे पहले, बट फिर आ, कुछ दिनों के बाद उसे मॉडिफाई किया गया और वो जो है मॉडिफाइड होने के बाद फिर लेफ्ट साइड में ही सारा कुछ हम लोग लिखने लगे। वैसे ही बच्चों अब टू हम नहीं लिखते हैं, सिर्फ the principal से ही स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले the principal लिखेंगे, उसके बाद आप अपना स्कूल का नाम लिखेंगे। जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पे मैंने आपके लिए लिखा है नेम ऑफ the school. आप जिस भी स्कूल से हो उस स्कूल का नाम लिखोगे। उसके बाद एड्रेस ऑफ द स्कूल, फिर आप अपने स्कूल का एड्रेस लिखोगे। आपका स्कूल का जो लोकेशन है वहाँ का जो एड्रेस है वो आपको यहाँ पे लिखना है। उसके बाद फिर हम डेट डालते हैं, जिस डेट में आप application लिख रहे हो उस डेट को हम यहाँ लिखते हैं। उसके बाद आपका सबसे मेन चीज़ आता है सब्जेक्ट, और सब्जेक्ट आपका क्वेश्चन में ही दिया हुआ रहता है, बट आपको ध्यान रखना है कि it should be short but clear, ठीक है। शॉर्ट होना चाहिए लेकिन वो क्लियर समझ में आना चाहिए कि आप application जो है वो किस सब्जेक्ट पे लिख रहे हो, क्यों लिख रहे हो, ठीक है। आ, ऐसा नहीं कि आप पूरा क्वेश्चन ही उतार दीजिएगा इतना बड़ा सा, वो आपको नहीं करना है। It should be short and clear.
उसके बाद नेक्स्ट आता है आपका सैल्यूटेशन, जिसे कहते हैं, जो आप यहाँ देख रहे हैं सर और मैम लिखा हुआ है। अगर आपके principal सर हैं तो आप सर लिखेंगे और अगर मैम हैं तो आप मैम लिखेंगे। और कभी-कभी ऐसा भी होता है जब हमें पता नहीं रहता है आप नए स्कूल में लिख रहे हैं, तो आप वहाँ पे दोनों लिख सकते हैं, ठीक है। उसके बाद जो सबसे मेन चीज़ होती है वो होती है बॉडी। बॉडी में आपको जो भी आपको लिखना है, आपको रिस्पेक्ट देना है अपने टीचर को, उसके बाद आपको अपना काउज बताना है कि क्यों आप नहीं आ रहे हैं स्कूल, कब से कब तक नहीं आएंगे, जो ड्यूरेशन पीरियड है वो बताना है। उसके बाद आपको रीज़न बताने के बाद फिर आपको अपने छुट्टी जो है वो ग्रांट करवानी है, जिसके लिए आपको फिर रिक्वेस्ट करना है। वो इतनी सारी चीज़ें हम कहाँ लिखेंगे, बॉडी के अंदर लिखेंगे। वो अभी मैं आपको बताऊंगा कैसे लिखना है, अभी आप इतने फॉर्मेट को समझ लीजिए पहले। उसके बाद आपका आता है जो क्लोजिंग हमारा होता है, लास्ट में हम लोग लिखते हैं थैंकिंग you. उसके बाद फिर आप योर्स ट्रूली, ऑबिडेंटली, फेथफुली, जो भी आपको अच्छा लगता है वो आप लिख सकते हैं। उसके बाद आपको अपना नाम लिखना है और उसके बाद आपको क्लास और सेक्शन लिखना है, ठीक है। तो ये हमारा फॉर्मेट था। अब मैं आपको इस फॉर्मेट के ऊपर एक application लिख करके एज ए सैम्पल दिखाता हूँ कि कैसे लिखते हैं, ठीक है। चलिए, आ, ये हम लोगों का फॉर्मेट है और इसके साथ ही मैंने ये आपके लिए एक सैम्पल डाला है। आ, सबसे पहले the principal to लिखने की हमें ज़रूरत नहीं पड़ती है। उसके बाद अपने स्कूल का नाम आपको लिखना है, उसके बाद एड्रेस लिखना है, फिर आप एक लाइन छोड़ देंगे, लीव करेंगे एक लाइन को, फिर डेट लिखेंगे, फिर एक लाइन लीव करके आप सब्जेक्ट यानी application क्यों लिख रहे हैं वो आपको यहाँ पे लिखना है। यहाँ पे मैंने लिखा है application फॉर sick leave, आपका जो भी कारण है आप वो लिख सकते हैं। आप ये भी लिख सकते हैं application for two days leave, ये भी लिख सकते हैं, और आप application फॉर sick leave भी लिख सकते हैं, ठीक है। और, और अगर आपको इसे अच्छा करना है तो आप जो सब्जेक्ट है उसको अंडरलाइन भी कर देंगे, ठीक है, तो ज़्यादा बेटर हो जाएगा। उसके बाद सैल्यूटेशन में हमने लिख दिया है सर मैम, आप दोनों में से कोई एक लिखेंगे आपको, क्योंकि अपने स्कूल के principal के बारे में पता है कि वो सर हैं या मैम हैं, तो आप जो भी हैं उसके हिसाब से आप लिखेंगे, ठीक है। आ, आप यहाँ रिस्पेक्टेड सर भी लिख सकते हैं, ठीक है, वो भी चलेगा, रिस्पेक्टेड सर या रिस्पेक्टेड मैम। फिर कॉमा देना है, ये कॉमा और जो भी ये साइंस हैं जो भी आ, है ये बहुत इंपॉर्टेंट है, फुल स्टॉप कॉमा, ये आप लोग कई बार नहीं देते हैं और इसके चलते आपका पूरा application ही आ, गलत हो जाता है। ध्यान देंगे हर चीज़ पे।
Most respectfully I would like to inform you that I am unable to attend school due to high fever. Our family doctor advised me to take adequate rest for at least, फिर आप यहाँ पे जितने दिन की आपको application लिखनी है वो डेज यहाँ पे इंक्लूड कर देंगे। सपोज आप दो दिन के लिए लिख रहे हैं तो यहाँ पे आप लिख देंगे एटलीस्ट के बाद टू डेज, ठीक है। चार दिन के लिख रहे हैं तो लिख देंगे एटलीस्ट फोर डेज, ठीक है। Therefore I request you please grant me leave from, फिर आप अपना डेट डालेंगे कि आपको किस दिन से किस दिन तक की छुट्टी चाहिए। स्टार्टिंग डेट यानी जिस दिन से आपको छुट्टी चाहिए वो डालेंगे, टू उसके बाद फिर आप एंड डेट डालेंगे जब तक आपको छुट्टी चाहिए, ठीक है। तो ये आपका application कंप्लीट हो जाएगा। For your kind consideration I will be eternally grateful to you, ठीक है। uh, थोड़ा सा कृतज्ञता व्यक्त करनी है हमें क्योंकि हमारी छुट्टी uh, तभी कंसिडर होगी। uh, ये ज़रूरी होता है लिखना। I will be thankful to you, I shall always be oblige to you, इस तरीके का हमें कुछ लिखना होता है, ठीक है। I shall always be oblige to you भी लिख सकते हैं। आ, फिर आप बहुत सारी लाइनें हैं जो आप यहाँ पे लिख सकते हैं एज ए क्लोजिंग लाइन, ठीक है। हाँ, उसके बाद ध्यान रखना है <clears throat> जो आप थैंकिंग you लिखेंगे उसके बाद आपको कॉमा ज़रूर देना है। थैंकिंग you के बाद बहुत कम लोग हैं ऐसा जो कॉमा देते हैं, बट यहाँ पे कॉमा होगा, आपको कॉमा देना है। योर्स ऑबिडिएंटली, फिर अपना नाम, क्लास, रोल नंबर लिख देना है। तो इस तरीके से आपका जो application है वो पूरा एकदम बढ़िया सही से कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। और ये आपको अपने पूरे लाइफ टाइम काम आएगा। आप किसी भी क्लास में हो, five, six, eight, ten, twelve, school के बाद भी आपको काम आएगा। बस फॉर्मेट ऊपर का थोड़ा सा चेंज हो जाएगा। जब कभी भी आपको लीव application चाहिए होगी आपको यही लिखना होगा, ठीक है। चलिए, लास्ट बट not least अब हम लोग बात कर लेते हैं कॉमन मिस्टेक्स की, जो ज़्यादातर बच्चे आ, करते हैं वाइल राइटिंग एन application, ठीक है। तो आ, हम इन सब मिस्टेक्स को अगर एक बार देखेंगे तो जब कभी भी हम application लिखेंगे ना तो हमें ये बात याद आ जाएगी और फिर कभी भी हम ये गलती नहीं दोहराएँगे। तो इन्हें ध्यान से हम देखते हैं। आ, सबसे पहला जो होता है, स्टार्टिंग में ही आप principal की स्पेलिंग मिस्टेक कर देते हैं। P R I N C I P L E ये लिख देते हैं आप, बहुत सारे बच्चे।
ठीक है, इस principal का मतलब होता है सिद्धांत, रूल्स। ठीक है, ये यहाँ पे आपके लिए एप्लीकेबल नहीं होता है। यहाँ आपको लिखना है P R I N C I P A L, ये सेकंड ऑप्शन जो है ये करेक्ट है, तो ध्यान रखना है आपको। ठीक है, आ, उसके बाद मैम अगर है तो मैम की स्पेलिंग आप लोग एम ए एम लिख देते हैं मैम, क्योंकि आप लोग एस एम एस में हमेशा शॉर्टकट में लिखते हैं तो आपको लगता होगा यही सही है, बट नहीं, आपको एब्रीविएशन के साथ लिखना है। सेकंड ऑप्शन सही है, देख लीजिए। उसके बाद रिस्पेक्टफुली, आप लोग इसमें सिंगल एल भी लगाते हैं कई बार, जो कि रॉन्ग है, यहाँ डबल एल लगना चाहिए। Second option is correct. Thanking you, spelling दोनों में सही है, बट यहाँ पे मिस्टेक ये है कि आपने एक में कॉमा नहीं लगाते हो आप और एक में मैंने कॉमा लगा दिया है, तो सेकंड ऑप्शन जो है वो आपका करेक्ट है। तो बस ये तीन चार चीज़ें जो है अगर आप ध्यान में रखोगे तो आपकी application जो है वो कभी भी गलत नहीं होगी। ठीक है, आ, मैं आशा करता हूँ कि ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा उपयोगी हो और आप इससे बहुत कुछ सीखें और आज के बाद आप कभी भी application गलत नहीं लिखोगे। ठीक है, तो नेक्स्ट वीडियो में मैं फिर मिलता हूँ आपसे कुछ नए कंटेंट के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।